हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग क्लास नाइन से, अ, लेसन नंबर फोर पढ़ने वाले हैं। Class 9th का लेसन नंबर फोर पढ़ने वाले हैं, जिस लेसन का नाम है Golden bowl है, जिसको फ्रॉम जटक, अ, टेल्स ने लिखा है। तो ये एक बहुत ही अच्छी कहानी है दोस्तों। इसमें, इसमें एक बूढ़े, अ, बुढ़िया के बारे में और उसकी, अ, जो, अ, क्या बोलते हैं नातिन होती है उसके बारे में ये कहानी जो है बताया गया है। ये काफ़ी अच्छी कहानी है। मुझे उम्मीद है कि ये कहानी आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए दोस्तों, अ, बिना देरी करते हुए इसको शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर इसमें बताया क्या गया है। तो देखिए, यहाँ से, अ, जो टेक्स्ट है वो शुरू है यहाँ से। वंस अपॉन ए टाइम, एक समय की बात है, in the kingdom of Seri, kingdom of Seri, Seri के दरबार में, ठीक ना, या सेरी राज्य में एक बार की बात है। The Bodhisattva who brought sold and pans, the Bodhisattva who, who brought and sold pan pots and pan, जो बोधिसत्व थे, ठीक ना, वो ब्रॉट का मतलब बेचते थे एंड सोल्ड का मतलब खरीदते थे। सॉरी, यहाँ पर देखिए ब्रॉट एंड सेल, ठीक ना, सेल का मतलब होता है, आ, आ, ख-, बेचना और ब्रॉट का मतलब होता है खरीदना, और पॉट्स का मतलब होता है बर्तन एंड पेन्स का मतलब होता है कढ़ाई। तो जो बोधिसत्व थे वो बर्तन और कढ़ाइयों को खरीदते और बेचते थे। वाज कॉल्ड सेरीवान, जिनको बोधिसत्व को सेरीवान कहा जाता था। In the company of another, उनके अन-, कंपनी का मतलब साथ में या दोस्त, उनके साथ में एक और सेलर था ऑफ पॉट्स एंड पेन्स, जो कि, अ, कढ़ाइयों और बर्तनों को बेचा करता था। अ ग्रेडी फेलो, वो जो व्यक्ति था उसके कैरेक्टर के बारे में बताया जा रहा है कि अ ग्रेडी फेलो, वह एक लालची व्यक्ति था। तो जो, अ, दूसरा जो व्यक्ति था वो एक लालची व्यक्ति था। He cross the river Talivastra and enter the city of Andhrapura. तो ही cross the river Talivastra and enter the city of Andhrapura. जो बोधिसत्व थे, जो सेरीवान थे, उन्होंने, अ, टेलीवस्त्रा नाम की एक नदी को पार किया और आंध्रपुरा की शहर में उन्होंने प्रवेश कर लिया। Dividing, dividing the street between, दोनों लोग अपने आपस में, अ, सड़कों को बांट लेते हैं। द टू ऑफ देम मतलब आपस में वो जो दोनों लोग हैं वो सड़कों को बांट लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। They set about to selling their pots and pans, ठीक, and they set about to selling their pots and pans each in street of his own district. और वे लोग अपने अपने इलाके में, जो जो इलाके उनको बांट दिया गया है वो उस उस इलाके में वो कढ़ाई और पैनों को यानी बर्तनों को वो लोग बेचने जाएंगे, ठीक ना।
Now in the city, इस शहर में, there, there lived a poor family, एक गरीब परिवार रहता है, which had once been rich, जो कभी अमीर हुआ करता था। इस शहर में एक गरीब परिवार रहता है जो कभी बहुत ही अमीर रहा, अमीर हुआ करता था। There were only two people in the family now, अभी इस घर में या इस परिवार में सिर्फ दो ही व्यक्ति रहते हैं, अ यंग गर्ल, एक छोटी सी लड़की, एंड हर ग्रैंड मदर, और उसकी दादी माँ। जो परिवार बहुत दिनों पहले अमीर हुआ करता था उस परिवार में अब सिर्फ दो ही लोग रहते हैं, जिसमें से एक छोटी सी लड़की है और उसकी दादी माँ है। Who work for their living, वो लोग काम करते हैं। फॉर देयर लिविंग का मतलब जीने के लिए, या यूँ कह दिया जाए कि अपनी, अपने जीवन को बिताने के लिए या अपने जीवन को जीने के लिए वो लोग काम करते थे। Lying among old man pots, sorry line कोई छूट तो नहीं किया ना, चलिए। Lying among old pots and pans, बहुत सारे बर्तनों के बीच में और कढ़ाइयों के बीच में, their house was golden bowl, उनके घर पर एक गोल्डन बाउल था, मतलब गोल्डन बाउल का मतलब सोने का कटोरा, ठीक। Which having been long use, long out of use, देखिए which having been long out of use, जिसको काफ़ी लंबे समय से किसी काम में उपयोग नहीं लाया जा रहा था। लुकिंग सो डर्टी, क्योंकि वो ब-, लुकिंग सो डर्टी, क्योंकि वो बहुत ही गंदा दिखाई दे रहा था, सॉरी बहुत ही गंदा दिखाई देता था, इसलिए उसको बहुत लंबे समय से उसको किसी भी काम में नहीं लाया जाता, लाया जाता था, प्रयोग में नहीं लाया जाता था। दैट टू वुमेन्स, वो दो औरतें, डिड नॉट नो, वो नहीं जानती थी, दैट की it was made of gold, कि यह जो कटोरा है जो, जो जिसको हम लोग प्रयोग में नहीं लाते हैं वह सोने का बना हुआ है। That it was made of gold, कि यह सोने का बना हुआ है। The greedy seller went past their door crying, देखिए जो ग्रेडी सेलर का मतलब लालची विक्रेता, वेंट जाता है, पास्ट देयर डोर वे डोर, उनके द्वार पर से गुजरते हुए जाता है, एंड क्राइंग और चिल्लाते हुए जाता है। Exchange your old pots for for new, आप लोग अपने बर्तनों को new, sorry exchange your old pots for new, आप लोग अपने पुराने बर्तनों को नए में बदल लीजिए। When the young girl heard his crying, जब छोटी सी लड़की उसकी इस आवाज़ को सुनती है, she said her grandmother, तो अपने दादी माता से कहती है, क्या कहती है, do let's buy a new plate, चलो एक नया प्लेट खरीद लेते हैं। ग्रैंड मदर, ग्रैंड मदर चलो एक नया प्लेट खरीद लेते हैं। ग्रैंड मदर अब क्या कहती है कि there is no Sorry, there is a man who selling a pots, और वो कहती है कि एक, एक बाहर आदमी आया है जो बर्तनों को बेच रहा है। तब देखिए क्या होता है। We are very poor child, what, what have we offer in exchange, the old man said. बूढ़ी औरत ने कहा, द ओल्ड वोमैन सैड, बूढ़ी औरत ने कहा कि we have, sorry, what we have offer in exchange, हमारे पास उसको बदलने के लिए, उसके बदले ऑफर क्या है हम लोग के पास, हम लोग के पास कुछ भी नहीं है। We are very poor child, हम लोग बच्ची, हम लोग बहुत ही गरीब हैं। सीधे सीधे इस लाइनों में ये कहा जा रहा है कि उसकी बात को सुन करके वो बुढ़िया अपने पुत्री से जवाब देती है कि बेटी, हम लोग बहुत गरीब हैं और हम लोग को उस बर्तन को बदलने के लिए हम लोग के पास कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिससे हम लोग की उसको बदल सकें। Why there is so dirty bowl which we never use, let us exchange the bowl for a new plate, the girl said. तो इस बात पर सुन, इस बात को सुनने के बाद द गर्ल सैड, लड़की ने कहा कि वाई, क्यों, there, there this, there is this dirty bowl, यहाँ एक गंदा कटोरा है, विच वी नेवर यूज, जिसका हम लोग कभी प्रयोग नहीं करते हैं या जिसको हम लोग कभी काम में नहीं लाते हैं। लेट अस एक्सचेंज, चलो इसको बदल लेते हैं, the bowl for a plate, इस कटोरे को एक, एक प्लेट में, एक नए प्लेट में बदल लेते हैं। ठीक, both the old man and the girl, यहाँ पर देखिए दोनों, बोथ का मतलब दोनों, जब दो लोग के बीच में कॉम्बिनेशन लाना होता है तो दो, यहाँ पर बोथ का यूज किया जाता है। तो both the woman the girl, यानी दोनों, अ, अ, बूढ़ी औरत और लड़की, were keen to get rid of bowl. Get rid का मतलब होता है छुटकारा पाना। बुढ़िया और वो छोटी सी लड़की उस, उस बर्तन से या उस यूँ कह लिया जाए पुराने वो जो, अ, कटोरा था उससे वो लोग छुटकारा पाना चाहते थे। सो, इसलिए the old woman called से कॉल्ड द सेलर इन, इसलिए जो बुढ़िया थी वो उस सेलर को, उस विक्रेता को अंदर बुलाती है, and giving him the bowl a said, और उसको कटोरा देते हुए कहती है टेक दिस बाउल, इस कटोरे को ले लो यंग मैन, इस कटोरे को ले लो, and give my granddaughter plate in exchange, और इसको बदल लेने के बाद मेरी डॉटर को एक नया प्लेट दे दो। ठीक, the seller took the bowl, seller ने उस बर्तन को उठा लिया, टुक उठा लिया, इन हिज हैंड, अपने हाथों में, and, and suspecting it was gold, और संदेह जताता है कि यह सोने से है, scratched a line on its bottom with a needle, तो यह संदेश में वो उसके तलहटे पर, देखिए यहाँ पर बॉटल, ठीक ना, उसके तलहटे पर एक स्क्रैच करता है, एक लाइन खींचता है, ठीक ना, किसी नोकीली चीज़ों से एक लाइन खींचता है। He knew ही न्यू, वह जान गया, हिज सब्सक्रिप्शन वाज राइट, कि उसका जो संदेह है वो सही है। The bowl was pure gold, और जो, जो कटोरा है वो प्योर गोल्ड का है, मतलब पूरी तरह से प्योर सोना है, शुद्ध सोना है। अब देखिए आगे क्या होता है। थिंकिंग, सोचते हुए, वह यह सोचते हुए दैट कि ही वुड गेट, वह इसे प्राप्त कर लेगा, द बाउल फॉर नथिंग, वह यह सोच रहा है कि वह इसको कुछ भी नहीं दे करके इस कटोरे को प्राप्त कर लेगा, मतलब ले लेगा। ही प्रिटेंडेड, वह ऐसा जताने लगा या ऐसा मतलब दिखावा करने लगा दैट कि इट वाज यूजलेस, कि यह बेकार है। एंड, एंड स्कॉर्नफुली, और घृणापूर्वक, थ्रू इट, इसे फेंक दिया, ऑन द ग्राउंड, बागीचे में, ठीक ना, सॉरी ग्राउंड, जमीन पर। घृणापूर्वक, देखिए यहाँ पर, यहाँ से हम ब-, पूरी तरह से बताता हूँ कि ही pretended that it was useless and, and scornfully threw it on the ground. घृणा यह जताते हुए कि यह पूरा, यह पूरी तरह से बेकार कटोरा है, <coughs> उसने घृणापूर्वक इसे जमीन पर फेंक दिया। और उसके बाद से क्या है, रोज फ्रॉम हिज सीट, और अपनी सीट से खड़ा हो गया, and went out of the house, और घर के बाहर निकल गया। The young girl was very sad, जो छोटी लड़की थी वो बहुत ही उदास थी। At, at the seller's, uh, rudeness, rudeness का मतलब व्यवहार, देखिए अभद्र व्यवहार, जो से-, जो विक्रेता था उसके उस अभद्र व्यवहार पर वो छोटी सी लड़की उदास हो गई। And the old woman could not understand, और जो बूढ़ी औरत थी वो नहीं समझ सकी, why he had become so annoyed, annoyed का मतलब गुस्सा या क्रोधित, एंगर, एंग्री, ठीक ना। तो वो बुढ़िया नहीं समझ पाई कि वो इतना क्रोधित क्यों हो गया, और वाई ही हैड बिहेव्ड, और उसने ऐसा क्यों ऐसा व्यवहार किया, in such a insulting, insulting manner, जो एक अपमानजनक था, ठीक। द नेक्स्ट डे, अगली सुबह, सॉरी अगले दिन, as it had already been agreed between two seller, जैसा कि उन दो विक्रेताओं के बीच में पहले से ये एग्री हो गया था, यह सहमति जताई जा चुकी थी, ईच ऑफ देम, उनमें से एक, मतलब उन दोनों में से एक, went to sell his pot and pans in the district in which the other had been on on the day before. उनमें से जैसा कि पहले ही यह, अ, मतलब डिसाइड हो चुका था या पहले ही बातचीत चल चुकी थी कि अगर कोई एक व्यक्ति अगर इस इलाके में आज बर्तन बेच लेता है तो अगले दिन दूसरा उसका जो साथी है वो इस इलाके में बेचेगा और इस इलाके वाला व्यक्ति जो है वो अगले दूसरे किसी इलाके में बर्तन बेचने जाएगा, ठीक। तब देखिए आगे क्या होता है, Sheriwan come to the same street, Sheriwan उसी रास्ते से आता है, and passed same house crying, और उसी घर के सामने से, मतलब सेम घर के सामने से गुजरता है और चिल्लाता है, exchange your old pots for new, अपने पुराने बर्तनों को नए में बदलिए। Once again the young girl urged his grandmother to get her a new plate. एक बार फिर से वह छोटी सी लड़की अपनी दादी माता से प्रार्थना करती है कि वो उसे एक, अ, नया प्लेट दिलवा दे। द ओल्ड मैन सेड, बूढ़ी औरत ने कहा, dear child do not you remember, क्या तुम्हें याद नहीं, how disappointing it was to have the seller, how disappointed, कितना निराशाजनक रहा, it was to have the seller here yesterday. तो पिछली लाइन में ये बताना चाह रहा है कि बेटी तुम्हें पता नहीं कल, अ, उस व्यक्ति को बुलाना, उस सेलर को बुलाना कितना निराशाजनक था। डू नॉट यू रिमेम्बर, क्या तुम्हें याद नहीं, how he throw the bowl on the ground in disgust, और क्या तुम्हें ये भी याद नहीं कि उसने कैसे, कैसे इतनी घृणा के साथ उस, उस कटोरे को, अ, जमीन पर फेंक दिया था। Well only greeted calls calling this new seller. देखिए वी यहाँ पर देखिए वेल ओनली ग्रीटेड, ग्रीटेड का मतलब अपमान झेलना पड़ेगा, calling this a new seller, हम लोग को इस नए सेलर को बुला करके, इस नए बेच-, विक्रेता को बुला करके सिर्फ शर्मिंदगी झेलना पड़ेगा। That seller was rude but this one looking gentle. देखिए दैट सेलर वाज राउड, वह जो सेलर था, वह जो विक्रेता था वो राउड किस्म का था, ठीक ना, घमंडी किस्म का था, या यूँ कह लिया जाए कि वो पूरी तरह से एक पूरी तरह से अभद्र व्यवहार करने वाला व्यक्ति था। बट लेकिन दिस वन लुकिंग जेंटल, लेकिन यह जो व्यक्ति है वो पूरी तरह से जेंटल दिखाई दे रहा है, पूरी तरह से सज्जन व्यक्ति दिखाई दे रहा है। It is likely that he will take the bowl, मुझे देख करके ऐसा लग रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि यह निस्संदेह ही, अ, हमारे बाउल को ले लेंगे, हमारे कटोरे को ले लेंगे। द गर्ल, द गर्ल सेड, यह सारी बात जो है लड़की कहती है। सीइंग हर ग्रैंड डॉटर्स इंजरनेस, अपनी उस डॉटर को, मतलब उस पुत्री की इस मतलब व्यवहार को देख करके उन्हें ऐसा लगा, मतलब प्रोत्साहित होकर के, मतलब उन्हें देखने पर ऐसा लगा। यहाँ पर हम इंजरनेस का मतलब बताए थे कि उत्सुकता होता है, तो उस लड़की की उत्सुकता को देख करके उसकी दादी को ऐसा लगा, सॉरी लगा नहीं, उ-, उसकी उत्सुकता को देख करके the old, the old woman, बूढ़ी औरत ने कॉल्ड शेरीवान इन, शेरीवान को अंदर बुला लिया, ठीक ना।
सो, इसलिए he come into the house, इसलिए वो जो शेरीवान था वो घर के अंदर आ गया। And they put the bowl in his hand, और उन लोगों ने उसके हाथ में वो, अ, कटोरे को दे दिया। ही वाज सरप्राइज, वह आश्चर्य हो गया, to see it, to see देख करके, that it was made of gold, वह यह देख करके आश्चर्य हो गया कि यह तो सोने का बना हुआ है। तब क्या होता है, do you really want to exchange this, क्या आप इसे सच में बदलना चाहती हैं? The old man, sorry the old mother, जो स-, अ, शेरीवान था उसने पूछा, सॉरी पूरा फाइनली यहाँ तक पढ़कर बता दे रहे हैं। Do you really want to exchange this, the old mother he asked with hesitation. देखिए जो, अ, जो शेरीवान था एक हिचकिचाहट के साथ पूछता है कि बूढ़ी माँ, दादी माँ, क्या आप इसे सच में बेचना चाहती हैं? इनकरेज्ड बाय दिस, देखिए यहाँ पर, अ, जो है इनकरेज्ड का मतलब होता है प्रोत्साहित होकर के, ठीक ना। तो कहाँ गया, sorry sorry, hmm, encouraged by this, इससे प्रोत्साहित होकर के द यंग गर्ल आस्क्ड, उस छोटी सी लड़की ने पूछा, will you exchange for it a plate, क्या आप इसे एक प्लेट में बदलेंगे? The old mother, your bowl is made of a pure gold and it worth a lot of money, I have, I have not so much money on me. देखिए उस बात को सुनने के बाद जो, अ, शेरीवान था वो कह रहा है कि ओल्ड मदर, बूढ़ी दादी माँ, your bowl is made of pure gold, आपका जो ये, अ, कटोरा है वो शुद्ध सोने का बना हुआ है, and it worth a lot of money, और इसके बदले में आपको ढेर सारे पैसे मिलेंगे। I have not so much money on me, मेरे पास अभी उतना पैसा है नहीं जितना इसके बदले मिलेंगे। हालाँकि ये नहीं लिखा गया है जितना इसके बदले मिलेंगे, पर इस लाइन में ये बताया जा रहा है कि मेरे पास अभी उतने पैसे है नहीं। Both womens were, uh, astonished to hear this, दोनों जो, uh, uh, महिलाएँ थी, जो दोनों औरतें थी, वो इसको सुन करके आश्चर्यचकित हो जाती हैं, सरप्राइज हो जाती हैं। My son seller who come yesterday, मेरे बेटे, एक विक्रेता जो कल आया था, सैड, उसने कहा, द बाउल वाज वर्थलेस, उसने कहा कि जो कटोरा है वह वर्थलेस है, वर्थलेस का मतलब बेकार है, and threw it on the ground, और इसे उसने जमीन पर फेंक दिया। It must be your touch, यह तुम्हारा छूना ही है, which has turn it into the gold, जिसे, आ, जिसे, sorry, it must be your touch which has turn into the gold, यह तुम्हारा स्पर्श करना ही है, यह तुम्हारा छूना ही है जिसने छू करके इसे सोने में, अ, सोने में बदल दिया। टेक इट, इसे ले लो, गिव अस एनीथिंग, और हमें कुछ भी दे दो, you, you have please in exchange, जो तुम इसके बदले में दे सकते हो, एंड गो योर वे, और तुम अपने रास्ते चले जाओ।
He gave them all the pots he had and 500 silver coins. दोस्तों ये, आ, वीडियो जो है थोड़ा सा लंबा हो जा रहा है, तो मैं अब यहाँ से थोड़ा सा फास्ट पढ़ाने की कोशिश करूँगा। तो he gave them all pots and he had 500 silver coin which he had with him. तो देखिए he gave them all pots, उन्होंने, उसने सारे बर्तन को दे दिया जो उसके पास थे, एंड 500 सिल्वर और पाँच सौ, पाँच सौ चांदी के सिक्के दे दिए, uh, विच ही हैड जो उसके पास थे, with him at the time जो उसके उस समय उस पास, uh, उस समय उसके पास थे। He kept only his scraped his bag, uh, and 8 silver coin to pay the boatman to take him cross the river. और उसने अपने पास अपने बैग में सिर्फ 8 चांदी के सिक्के रख लिए ताकि वह पैसा उस बोटमैन को दे सके और बोटमैन को दे करके वह नदी को पार कर सके। Taking the bowl with him, वो अपने साथ कटोरे के लिए, लिए हुए ही वेंट द रिवर साइड, वह नदी के तरफ चला गया। Got, got into the boat और बोट में चढ़ गया। And gave the 8 coin the boatman to row him cross, और उस नाविक वाले आदमी को, नाव चलाने वाले आदमी को जो है उसने 8 कॉइन दे दिए ताकि वह उसको नाव को खे करके दूसरे पार तक लेकर चला जाए। Soon he had left two women, देखिए जल्दी, देखिए नो सुनर, उतनी जल्दी नहीं, he had, sorry, no sooner he had left, उसके गए हुए मतलब ज़्यादा देर नहीं होते हैं, टू वुमेन्स, उन दो औरतों के पास से, देन तभी the greedy seller come to them, तभी, कम अगेन, तभी उनके पास वो लालची विक्रेता फिर आ जाता है। एंड सैड इम्पेंटली, और, और, अ, मतलब धीरे से उनसे कहता, धीरे से बेचैन होकर के कहता है, इम्पेंटली का मतलब बेचैन होकर के, bring out the, the bowl, I will give you something और, अ, अदर फॉर इट, ले आओ मुझे वो कटोरा दे दो, मैं उसके बदले में कुछ ना कुछ तुम्हें दे दूंगा, ठीक ना। Move, move to anger at his pretend, pretence, उसके मतलब move to anger at his pretence, उसके ऐसे दिखावे पर उन्हें गुस्सा आ गया। द ओल्ड मैन सैड, बूढ़ी औरत ने कहा, यू सैड, तुमने कहा था, the bowl was worth nothing, कि जो कटोरा है वो पूरी तरह से बेकार है, पूरी तरह से खराब है। Today we had an honest seller, आज हमें एक, अ, ईमानदार विक्रेता मिला था। हेयर, यहाँ पर, हु डिक्लेयर्ड, जिसने साबित किया, the bowl was made of, uh, gold, कि जो कटोरा था, जो कटोरा था वो सोने का बना हुआ था। And, and gave us 500 silver coins and all his pots for it, और उसने हमें 500 चांदी के सिक्के दिए और उसके बदले उसने सारे अपने बर्तनों को दे दिए। रिग्रेटिंग हिज लॉस, देखिए रिग्रेटिंग हिज लॉस, इसका मतलब ये है कि अपनी हानि को महसूस करके, ठीक ना, अपनी हानि को महसूस करके, The greedy seller cried, जो लालची विक्रेता था वह चिल्लाने लगा। He he be sorry he has he has crushed sorry cheated me of the profit, उसने मुझे मेरे लाभ में धोखा दिया। आई वुड हैव मेड, जो मैंने बनाया था। I have lost my I have lost the bowl, मैंने कटोरा खोया है। He was so full of sorrow, वह पूरी तरह से दुख से भर गया या गम से भर गया, एंड डिसअपॉइंटेड, और पूरी तरह से निराश हो गया। यहाँ पर देखिए हम फिर से बता दें कि he was so so full of sorrow, वो पूरी तरह से दुख और गुस्सा से भर गया, एंड डिसअपॉइंटेड और निराश हो गया, and so maddened that he lost over command himself, और वह इतना बेचैन हो गया, इतना मतलब यूँ कह लिया जाए कि पागलपन में छा गया कि उसका अपने ऊपर से नियंत्रण खो दिया, या यूँ कह लिया जाए कि वो पागल हो गया। ही बीटेड his chest, उसने अपने छाती को पीटने लगा, बीट पीटने लगा, अपने छाती को पीटने लगा। और देखिए तब क्या होता है, थ्री अवे हिज मनी, अपने पैसे को दूर फेंकने लगा, एंड एंड गॉड्स, और बर्तनों को फेंकने लगा। टोर हिज क्लॉथ्स, अपने कपड़ों को फाड़ने लगा, फ्रॉम हिज बॉडी, अपने शरीर से, एंड शाउटेड, और चिल्लाने लगा, I I have my revenge on the hateful man. देखिए यहाँ पर uh, जो ये मैं उस आदमी से अपना बदला लेकर रहूँगा। Why did he interfere with my plan, उसने मेरे प्लान में, मेरी योजना में इंटरफेयर क्यों किया है, हस्तक्षेप क्यों किया है, इसलिए इस बात के लिए मैं मैं उसे बदला लेकर रहूँगा। टू वुमेन वर शॉक्ड, दोनों औरतें पूरी तरह से भौचक्की हो चुकी थी। टू सी his madness, उसके उसके पागलपन को देख करके दोनों औरतें जो थी वो पूरी तरह से भौचक्की हो चुकी थी। But could not nothing to stop him, लेकिन वो उसको शांत करने के लिए कुछ कर भी नहीं सकती थी। Rushed after Sheriwan, he rushed after Sheriwan to river side, वह शेरीवान के पीछे नदी की तरफ भागा। Finding him already cross the river, पहले से ही उसे नदी पार करता देख करके he he shouted desperately for the boatman to turn back. वह uh, जो मतलब जो विक्रेता था, जो लालची व्यक्ति था, वह निराशा होकर के चिल्लाने लगा उस बोट वाले व्यक्ति के, के, के ऊपर कि तुम जो बोट है उसको वापस ले लो। शेरीवान टोल्ड, शेरवान ने बताया द बोटमैन, बोटमैन को कि not do not to do so, कि तुम ऐसा मत करो। वाचिंग द बोट हेल्पलेसली, असहाय रूप से उस बोट को देखते हुए, his heart of his heart full of jealously and and hatred, जो उसका शरीर था वो पूरा मतलब ईर्ष्या से और जो है नफरत से भर गया। उसका हृदय जो है पूरी थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जा रहा है दोस्तों, एक बार हम फिर से बता दे रहे हैं कि watching the boat helplessly his heart full of jealously and hated, असहाय रूप से वह उसको बोट को देखने लगा। हिज हार्ट, उसका जो हृदय था, फुल ऑफ जेसलेस, घृणा, घृणा से भर गया, हेटेड, नफरत से भर गया। द सेलर शाउटेड, जो विक्रेता था वो चिल्लाने लगा, इंसल्ट एट फियरलेस, और इंसल्ट एट फियरलेस का मतलब गंदी गंदी गालियाँ देने लगा। सेरीवान, सेरीवान को, हु वाज बोधिसत्व, जो बोधिसत्व थे। His thrust were of no use and with all the excitement his heart burst and he he dropped it down death. उसके बाद क्या होता है कि उसके बाद उसे अजीब तरह के दौरे पड़ते हैं और वह वहीं पर जो है आ, आ, उसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक, तो आई होप कि जो है दोस्तों ये ऑलरेडी बहुत वीडियो लंबा हो चुका है, तो इसमें थोड़ा सा नीचे में आप लोग को थोड़ा बहुत नहीं समझ में आया होगा, तो I am sorry for this, but video देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.